मलाई से मक्खन और मक्खन से घी तो सभी लोगों ने बनाया है, लेकिन आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसी ट्रिक लाई हूँ जिसमें कि बिना मक्खन निकाले ही हम मलाई से घी बनाएँगे। तो दोस्तों, आप सभी का Prabha creations में स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत आसान सी ट्रिक लाई हूँ जिसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है, ज़्यादा बर्तन भी गंदे नहीं होते हैं और परेशानी भी नहीं होती है। तो आइए इस ट्रिक से हम मलाई से घी बनाने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम फ्रिज में जो छः सात दिन की मलाई रखी हुई है उसे कढ़ाई में डालते हैं और उसे पकाते हैं। इसे दोस्तों हमें लगभग 20 से 30 मिनट तक लो टू मीडियम आंच पर पकाना है और तब तक पकाना है जब तक मलाई का पूरा पानी सूख न जाए। जब ये अच्छी तरह से सूख जाता है तब इसमें हम एक चुटकी हल्दी डालते हैं। हल्दी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है, एंटीबायोटिक होती है और इसे तब तक पकाते हैं जब तक ये झाग ना आ जाए।
इसके बाद गैस को बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसको छान लेते हैं और छानने के बाद जो घी है वो एक किनारे हो जाता है। आप देखेंगे कि दानेदार पीला और शुद्ध घी बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, इसके बाद जो है, जो मावा बचा रहता है उसमें भी घी की मात्रा काफ़ी होती है। तो इससे घी निकालने के लिए हम इसको कढ़ाई में डालते हैं और एक गिलास पानी डालते हैं। इसको हम कम से कम दो तीन मिनट के लिए इसको गर्म करते हैं और गर्म करने के बाद फिर से इसको हम छान लेते हैं। छानने से जो इसमें जो घी होता है वो पानी के साथ मिक्स होकर के नीचे डोंगे में आ जाता है। इसमें घी की मात्रा काफ़ी होती है। तो फ्रेंड्स, अब हम क्या करते हैं कि कम से कम तीन चार घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में ठंड से जो घी है वो जम कर ऊपर की तरफ हो जाता है और पानी नीचे रह जाता है। तो पानी को हम निकाल लेंगे किसी कटोरी में और उसके बाद जो ये घी बचा हुआ है इसमें भी पानी की काफ़ी मात्रा है। तो पानी को सुखाने के लिए हम फिर से इसको कढ़ाई में डालते हैं और इसको फिर से घी के जैसे पकाएंगे। और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि इसके जो अंदर जो पानी है उसको धीरे-धीरे करके सुखाते हैं। और ये कम से कम पाँच सात मिनट का टाइम लगता है इसमें। पाँच सात मिनट पकाने के बाद घी एक किनारे हो जाता है और सारा पानी जो है सूख जाता है और इसको भी हम फिर दोबारा से छान लेते हैं। इस तरह से मलाई से हमको दो बार घी प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसे लगी? वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक thank you.